हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास एट्थ की आपकी हिंदी की worksheet नंबर 22। डेट है आपकी टेंथ December 2020। आज की वर्कशीट में जो आपका पार्ट है जहाँ पहिया है, इसे ही हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। साइकिल चलाने के बहुत निश्चित आर्थिक निहितार्थ थे, इससे आय में वृद्धि हुई है। यहाँ की कुछ महिलाएं अगल बगल के गाँवों में कृषि संबंधी अथवा अन्य उत्पाद बेच आती हैं। तो राइटर बताते हैं कि साइकिल चलाने की वजह से जो महिलाएं हैं कहीं ना कहीं उनकी आर्थिक स्थिति बहुत सुधर गई है। इसके अलावा उनकी आय में भी वृद्धि हुई है, क्योंकि जो महिलाएं थी वो साइकिल से आसपास के गांव में जाके कृषि से संबंधित कुछ चीज़ें, इसके अलावा अगर वो घर पर कोई सामान बनाती थी, जैसे कि मिट्टी के बर्तन अगर बनाती हूँ, अचार बनाती हूँ, तो वो आसपास के गाँव में जाकर बेच सकती थी। साइकिल की वजह से बसों के इंतज़ार में वह होने वाला उनका समय बच जाता है। तो उनका समय भी बचने लगा अब, क्योंकि वो साइकिल से जाने लगी तो उन्हें बसों का इंतज़ार नहीं करना पड़ता था। खराब परिवहन व्यवस्था वाले स्थानों के लिए तो यह बहुत महत्वपूर्ण है। तो जहाँ पर परिवहन व्यवस्था हमारी अच्छी नहीं होती वहाँ वहाँ पे साइकिल तो बेस्ट ऑप्शन होता है। दूसरा, इससे इतने इससे इन्हें इतना समय मिल जाता है कि ये अपने सामान बेचने पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित कर पाती हैं। तो राइटर बताते हैं कि महिलाओं को अब पहले से ज़्यादा समय मिलने लगा, जिससे कि वो अपने सामान बेचने वाला जो उनका व्यवसाय है उसके ऊपर वो ज़्यादा फोकस कर पाती हैं। तीसरा, इससे ये और अधिक इलाकों में जा पाती हैं। अंतिम बात यह कि अगर आप चाहें तो इससे आराम करने का काफ़ी समय मिल सकता है। तो महिलाओं को अब पहले से ज़्यादा रेस्ट करने का भी टाइम मिल जाता है, क्योंकि पहले उनका जो टाइम था वो सामान बेचने में, इधर उधर जाने में ही समय खर्च हो जाता था और उनके पास टाइम ही नहीं बचता था, क्योंकि घर आके उन्हें बच्चों का भी देखभाल करना होता था, खाना पीना भी बनाना होता था। तो अब राइटर बताते हैं कि अब उनका इतना समय बचने लगा कि वो अब रेस्ट भी कर सकती हैं, आराम भी कर सकती हैं। जिन छोटे उत्पादकों को बसों का इंतज़ार करना पड़ता था, बस स्टॉप तक पहुंचने के लिए भी पिता, भाई, पति या बेटे पर निर्भर रहना पड़ता था। वह अपना सामान बेचने के लिए कुछ गिने चुने गांवों तक ही जा पाती थी। तो राइटर बताते हैं कि अगर उन्हें बस तक भी जाना होता था तो उन्हें किसी न किसी पर निर्भर रहना पड़ता था, अपने पिता पे या भाई पे या फिर पति पे या फिर बेटे पे। लेकिन अब वो ज़्यादा दूर तक जा पाती हैं। पहले तो वो कुछ गाँव तक ही जा पाती थी क्योंकि समय कम होता था, उन्हें घर भी लौटना होता था। लेकिन साइकिल आ जाने की वजह से क्योंकि उनका समय बच जाता है, उन्हें किसी पर निर्भर नहीं रहना पड़ता, तो अब वो ज़्यादा गाँव तक जाकर अपना सामान बेच पाती हैं। उसके बाद दिया गया है कि आ, कुछ को पैदल ही चलना पड़ता था जिनके पास साइकिल नहीं है, वह अब भी पैदल ही जाती हैं। तो बहुत सी महिलाएं अभी भी ऐसी थी जो अभी भी पैदल चल रही थी क्योंकि उनके पास साइकिल नहीं थी। फिर उन्हें बच्चों की देखभाल के लिए या पीने का पानी लेने जैसे घरेलू कामों के लिए भी जल्दी ही भागकर घर पहुंचना पड़ता था। इसके अलावा उन्हें घर की भी बहुत टेंशन होती थी, उनको सामान भी बेचना है, अपने काम भी करने हैं, फिर उन्हें घर भी लौट के आना है क्योंकि उन्हें पानी भरने जाना है, खाना बनाना है, ये सारी चीज़ें।
अब जिनके पास साइकिल है वे सारा काम बिना किसी दिक्कत के कर लेती हैं और जिन महिलाओं के पास साइकिल है वो अपना सामान भी बेच लेती हैं, दूर दराज की जगहों पे भी चली जाती हैं। अगर उन्हें पानी भर के लाना है तो वो साइकिल से चली जाती हैं और पानी भी भर के ले आती हैं। इस तरह की जो भी प्रॉब्लम्स थी वो सारी अब सॉल्व होने लगी। इसका अर्थ यह हुआ कि अब आप किसी सुनसान रास्ते पर भी न देख सकते हैं कि कोई युवा माँ साइकिल पर आगे अपने बच्चे को बैठाए, पीछे कैरियर पर सामान लादे चली आ रही है, चली जा रही है। वह अपने साथ पानी से भरे दो या तीन बर्तन लिए अपने घर या काम पर जाती देखी जा सकती हैं। तो पहले महिलाओं को बच्चों की भी टेंशन होती थी क्योंकि उनका ख्याल कौन रखेगा। अब क्या होता है कि महिलाएँ साइकिल चलाती हैं, पीछे वो अपना सामान रख लेती हैं और आगे आराम से अपने बच्चे को बैठा लेती हैं। तो उससे उनकी बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व होने लगी। उसके बाद राइटर बताते हैं कि अन्य पहलुओं से ज़्यादा आर्थिक पहलू पर बल देना गलत होगा। तो वो कहते हैं कि हमें और भी दूसरे पहलुओं पर भी बल देना चाहिए। सिर्फ ऐसा नहीं था कि सिर्फ आर्थिक स्थिति ही सुधरी थी उनकी, बल्कि उन्हें बहुत स्वतंत्रता भी महसूस होती थी। साइकिल प्रशिक्षण से यानी साइकिल की ट्रेनिंग की वजह से महिलाओं के अंदर आत्मसम्मान की भावना पैदा हुई है। यह बहुत महत्वपूर्ण है। तो आत्मसम्मान किसी भी व्यक्ति के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी बात पे जोर देते हुए राइटर बताते हैं कि जब उन्होंने फ़ातिमा से बात की थी तो फ़ातिमा ने कहा था कि बेशक यह मामला केवल आर्थिक नहीं है। फ़ातिमा ने यह बात इस तरह कही जिससे मुझे लगा, यानी राइटर को लगा कि मैं कितनी मूर्खतापूर्ण ढंग से सोच रहा था। उसने आगे कहा, साइकिल चलाने से मेरी कौन सी कमाई होती है। फ़ातिमा बताती हैं कि साइकिल चलाने से मेरी कौन सी कमाई होती है, मैं तो पैसे ही गंवाती हूँ। क्योंकि फ़ातिमा के पास साइकिल नहीं थी और वो रोज़ क्या करती थी, आ, पैसे देकर किराए पर साइकिल लिया करती थी और साइकिल चलाती थी। तो वो बताती है कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं साइकिल ख़रीद सकूँ, लेकिन हर शाम मैं किराए पर साइकिल लेती हूँ ताकि मैं आज़ादी और खुशहाली का अनुभव कर सकूँ। तो वो कहती है कि मुझे इतना अच्छा लगता है साइकिल चलाना, ये मेरी दुनिया की मतलब किसी भी दूसरी खुशी से सबसे बड़ी है, क्योंकि इसे चलाने से मुझे आज़ादी का अनुभव होता है। हमारी लाइफ में भी बहुत से ऐसे काम होते हैं जिसे करके, भले वो छोटे हों, लेकिन जिसे करके हमें बहुत खुशी होती है, बहुत आज़ादी सा अनुभव होता है। तो उसी तरह फ़ातिमा भी अपनी भावनाओं को व्यक्त करती है। फिर वो कहती हैं कि पुडुकोट्टई पहुँचने से पहले मैंने इस विनम्र सवारी के बारे में कभी इस तरह सोचा ही नहीं था। तो राइटर बताते हैं कि पुडुकोट्टई इस यानी उस गांव में पहुँचने से पहले उन्होंने इस बारे में इस तरह नहीं सोचा था। मैंने कभी साइकिल को आज़ादी का प्रतीक नहीं समझा था। वो बताते हैं कि मैंने कभी भी साइकिल को आज़ादी का प्रतीक तो कभी नहीं माना था। मैंने कभी नहीं सोचा था कि कहीं की औरतों को साइकिल चला के भी इतनी खुशी मिल सकती है।
एक महिला ने बताया, यानी उस गांव की ही एक महिला ने बताया कि लोगों के लिए यह समझना बहुत कठिन है कि ग्रामीण महिलाओं के लिए यह कितनी बड़ी चीज़ है। उनके लिए तो यह हवाई जहाज़ उड़ाने जैसी बड़ी उपलब्धि है। तो वो बताती हैं कि हमारे लिए कोई छोटी मोटी बात नहीं है, साइकिल चलाना हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है, हवाई चाह हवाई जहाज़ चला चलाने से कम नहीं है, क्योंकि जहाँ पर बहुत कम आपकी सुख सुविधाएँ होती हैं, बहुत दिक्कतें होती हैं, आपका समाज बहुत रूढ़िवाद होता है, तो वहाँ पे अगर आपको इतनी सी भी आज़ादी मिले तो आपको बहुत खुशी मिलती है, बहुत आज़ाद महसूस करते हैं आप। तो यही जो सिचुएशन थी वो पुडुकोट्टई की महिलाओं की भी थी। लोग इस पर हंस सकते हैं, लेकिन केवल यहाँ की औरतें ही समझ सकती हैं कि उनके लिए यह कितना महत्वपूर्ण है। जो पुरुष इसका विरोध करते हैं वो जाएं और टहलें, क्योंकि जब साइकिल चलाने की बात आती है वह महिलाओं की बराबरी कर ही नहीं सकते। तो महिला कहती है कि लोग इस पे हंस सकते हैं इस बात से कि साइकिल चला के भी किसी को इतना अच्छा लग सकता है, इतनी आज़ादी महसूस हो सकती है, लेकिन उन्हें होती थी, वाकई होती थी। और वो कहती हैं कि पुरुष बहुत इसका विरोध करते हैं, लेकिन वो जाएं और टहले, मतलब जाएं और अपना काम करें, क्योंकि जब साइकिल चलाने की बारी आएगी तो महिलाओं का मुकाबला अब वो कर ही नहीं सकते। उसके बाद आपके शब्दार्थ दिए गए हैं। फर्स्ट है आपका व्यय। व्यय का मतलब होता है आपका खर्च। निर्भर का मतलब होता है आश्रित, जब हम किसी पे डिपेंडेंट होते हैं। दिक्कत का मतलब होता है परेशानी। पहलू का मतलब होता है पक्ष। आर्थिक यानी धन से संबंधित। प्रतीक का मतलब होता है आपका चिन्ह। उसके बाद आपके प्रश्न उत्तर दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन है आपका कि साइकिल चलाने से महिलाओं को कौन-कौन से लाभ हुए। तो साइकिल चलाने से महिलाओं का बसों के इंतज़ार में व्यय होने वाला समय की बचत होने लगी, महिलाओं का टाइम बचने लगा। इसके अलावा पुरुषों पर उनकी निर्भरता कम हो गई। अपनी कृषि संबंधी उत्पादों को आसपास के गांव में बेचने में आसानी होने लगी। तो अब अगर उन्हें कोई चीज़ बेचनी होती थी तो वो खुद ही चली जाया करती थी। साइकिल चलाने से महिलाओं का आत्मविश्वास भी बढ़ गया। और साइकिल चलाने से सबसे जो अच्छी चीज़ हुई थी वो ये कि महिलाओं का आत्मविश्वास बढ़ा था, सबसे इम्पोर्टेंट है ये। सेकंड क्वेश्चन है आपका, साइकिल को विनम्र सवारी क्यों कहा गया है, कल्पना कर लिखिए। तो साइकिल को सीखना आसान होता है, साइकिल को चलाने से सहजता और सरलता का अनुभव होता है, इसमें किसी भी प्रकार की भीषण दुर्घटना की संभावना कम हो जाती है, मतलब कोई बड़ी दुर्घटना इससे नहीं हो सकती। इसके अलावा आपको बहुत सुविधा हो जाती है, इसीलिए साइकिल सवारी को विनम्र सवारी कहा जाता है। इसीलिए साइकिल को विनम्र सवारी यानी कि बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी सवारी कहा गया है। क्वेश्चन थर्ड है आपका कि आपके विचार से लेखक ने इस पाठ का नाम जहाँ पहिया है क्यों रखा होगा। तो आंसर होगा आपका कि पहिए को गतिशीलता का प्रतीक माना गया है। ठीक है, जो पहिया होता है वो कहीं ना कहीं गतिशीलता का प्रतीक होता है। और साइकिल आंदोलन से महिलाओं का जीवन भी गतिशील हो गया। जो महिलाएं थी उनकी लाइफ बहुत चेंज हो गई साइकिल आंदोलन की वजह से। महिलाएं आत्मनिर्भर हो गई, उनके अंदर आत्मविश्वास आ गया। तो इसीलिए लेखक ने इस पाठ का नाम जहाँ पहिया है रखा है। तो इसीलिए यही रीज़न है कि राइटर ने इसका नाम रखा है जहाँ पहिया है।
क्वेश्चन फोर है आपका कि जिस प्रकार से साइकिल को सीखने से ग्रामीण महिलाओं को काफ़ी लाभ हुआ, उसी प्रकार से ऐसे किसी अन्य कौशल के बारे में लिखिए जिनको सीखने से ग्रामीण महिलाओं को काफ़ी लाभ हो सकता है एवं कैसे। तो इसमें आप अपनी मर्जी से भी कोई आंसर लिख सकते हैं, जैसे कि ग्रामीण महिलाओं को सिलाई से, कढ़ाई से, बुनाई से या फिर कंप्यूटर सीखने से, क्योंकि आजकल तो टेक्नोलॉजी कितनी हमारी आगे बढ़ गई है, तो अगर महिलाओं को कंप्यूटर सिखाया जाए तो ऐसे अगर और भी कौशल सिखाए जाएँ तो इससे उन्हें बहुत फ़ायदा होगा तथा वह आत्मनिर्भर बन सकती हैं। उसके बाद उनको किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना पड़ पड़ेगा चाहे किसी भी चीज़ के लिए। तो इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई ऑप्शन हो, कोई आंसर हो तो आप लिख सकते हैं, ठीक है।